चलिए, कहता है R is a sales tax officer. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सरकारी एम्प्लॉय प्राइवेट एम्प्लॉय का कोई चक्कर नहीं है, हाउस प्रॉपर्टी का इनकम है, टैक्स देना पड़ेगा। कहता है सर आर सेल्स ऑफिसर है जयपुर में, he own two residential house, first a house Delhi में, और कहता है कि इसके पास दो घर है। हम फॉर्मेट भी बना लेते हैं और साथ के साथ करते जाएँगे ताकि आपको समझ में आता जाए। आप ध्यान से बस देखते जाइएगा और मैं पढ़ पढ़ के बताता जाऊंगा। दो हाउस है तो सीधी सी जवाब है सर, सीधी सी बात है कि आपको कॉलम बना लेना चाहिए। कितने कॉलम बनाना चाहिए? दो। आप क्वेश्चन भी पढ़ते रहिएगा, फिर मैं भी तो पढ़ के बताऊंगा। कहता है सर, कहता है he owns two residential house, H number one, H number two. भाई किसी का हैंड रेस का भी मैं आंसर लूंगा नहीं, मैं बंद कर देता हूं इसको, ठीक है। कहता है हाउस नंबर वन और हाउस नंबर टू, दो घर है। द फर्स्ट हाउस दिल्ली में है, कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्टेड ऑन इकतीस बारह उन्नीस सौ इक्यानवे में बन चुका था ये, यानी बहुत पुराना घर है, उन्नीस सौ इक्यानवे में बन गया था सर ये। This has been let out rent, और इसको किराए पे भी दे रखा है, इस घर को रेंट पे दे रखा है सर, और रेंट है तीस हजार रुपए per month, company for its office, और ये रेंट है तीस हजार रुपए। और अपने ऑफिस के लिए, खुद के बिजनेस के लिए, तो आपको याद होगा हाउस प्रॉपर्टी के अंदर मैंने बताया था रेंट रेजिडेंशियल हो चाहे कमर्शियल हो, लेकिन खुद का व्यापार करोगे तो वो हाउस प्रॉपर्टी का पार्ट माना नहीं जाएगा, याद है आपको? तो सर ये कहता है अपने ऑफिस के लिए the second house Jaipur which was construct 2021 में बना, has been occupied by him on residence, ये अपने घर के लिए लेके चल रहा है। ही टुक अ लोन नौ लाख रुपए का एक चार दो हजार उन्नीस में अब यहाँ से बात आती है सेकंड हाउस की। फर्स्ट हाउस की बात करें तो सर फर्स्ट हाउस का कोई हाउस प्रॉपर्टी इनकम नहीं है, क्योंकि सवाल में कह देता है अपने ऑफिस के लिए इसने ले रखा है और मैं मान के चल रहा हूं कि यहाँ पे यही मालिक है इस ऑफिस का, तो कहता है कंपनी फॉर इट्स ऑफिस के लिए इसने किराए पे दिया, तो वो हाउस प्रॉपर्टी के अंदर टैक्सेबल आता ही नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ कट कर दिया। सर हाउस नंबर टू कहता है सेकंड हाउस के लिए इसने लोन लिया। सर कब लोन लिया? एक चार दो हजार उन्नीस में। सर कितने रुपए का लोन लिया? नौ लाख का। अच्छा एक आठ को लिया, एक आठ। रेट क्या था सर इसके ऊपर? एट द रेट आठ परसेंट का ब्याज देना है। The interest for the purpose of construction of his house entire loan outstanding. बोलता है कि भैया इंटरेस्ट इंटरेस्ट सारे अभी कोई भी नहीं दे, सारा का सारा आउटस्टैंडिंग है। तो यहां पे देखते हैं, अब सबसे पहली बात सेकंड हाउस को पढ़िए एक बार। कहता है the second house Jaipur was constructed on एक तीन, कंस्ट्रक्टेड बन चुका है एक तीन दो हजार इक्कीस, यानी जो घर कंप्लीट हुआ, कंप्लीट कब हो चुका है? एक तीन दो हजार। तो पहला मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, एक तीन दो हजार इक्कीस में बना है, मुझे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड सबसे पहले निकालना होगा। मैं अभी स्टार्टिंग है, न्यू क्वेश्चंस है, इसके लिए मैं आपके सामने टाइमलाइन बनाऊंगा, लेकिन बाद में फिर आपको खुद करना पड़ेगा ये। तो सर कहने का मतलब घर जो कंप्लीट हुआ वो सर कंप्लीट हुआ एक तीन दो हजार इक्कीस। सर जो साल घर कंप्लीट हुआ वो साल हमारा स्टार्ट कब हुआ होगा? सर स्टार्ट हुआ होगा एक चार दो हजार बीस और खत्म कब हुआ होगा? इकतीस तीन दो हजार इक्कीस। पहले इस बात को समझिए, यानी सर बीस में स्टार्ट हुआ होगा और इक्कीस में बन के तैयार हो गया। समझ में नहीं आया तो मैं दोबारा बता देता हूं, मैं दोबारा बता देता हूं एक बार, एक बार बिल्कुल फेयर तरीके से करके। वाइट ले लेते हैं। सर घर कंप्लीट हुआ एक तीन दो हजार दो हजार इक्कीस में, कंस्ट्रक्शन डन इस डेट पे, यानी सर इस डेट पे घर बन के तैयार।
यानी सर जिस साल घर बन के तैयार हुआ है उस पूरे साल का अगर मैं फर्स्ट डेट और एंड डेट को लूं तो क्या बनेगा? फर्स्ट डेट और एंड डेट इस पूरे साल को अगर मैं काउंट करूं तो क्या बनता है? एक चार बीस और इकतीस तीन इक्कीस, ये बन रहा है जो साल हमारा घर बन के तैयार हुआ है। लोन हमने लिया था एक आठ दो हजार उन्नीस। अब बताइए प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड जो होगा वो कहां से कहां तक का होगा? प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा वो कहां से कहां तक होगा, कौन बताएगा? प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कहां से कहां तक का होगा? इससे लेके यानी इकतीस तीन दो हजार बीस तक, क्योंकि भले ही घर कंप्लीट इक्कीस में हुआ लेकिन उस साल का हमने इंटरेस्ट का डिडक्शन यहां से, तो हम काउंट कर लेते हैं कितने महीने होंगे। तो सिंपल सी सीधी साधी बात है सर, अक्टूबर के महीने में, ये अगस्त के महीने में बना है हमारा, तो नहीं जून जुलाई अगस्त, हाँ तो आपका दो हज़ार उन्नीस में कितने महीने बताइए? उन्नीस में कितने महीने? क्यों छः? आप अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर कितने हो गए? पांच महीने। और बीस में कितने महीने? बारह। बीस तो पूरा ही चला, बीस तो नहीं, मैं मार्च से नहीं चल रहा, चलो मार्च से ले लेते हैं, कोई बात नहीं। उन्नीस और बीस, देखिए उन्नीस और बीस, उन्नीस और बीस हमारा एक ही साल चल रहा है, इकतीस तीन दो हजार बीस तक जाना है, कितने महीने हो गए टोटल? यानी यहाँ पे आठ महीने हमारे वो साल है जो कि प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होंगे। क्लियर? और अब प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट निकाल लेते हैं सर। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट कैसे निकालोगे सर? प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का नौ लाख इंटू में कितने? आठ बटे में सौ, और क्योंकि आठ महीने का है तो आठ बटे में बारह, और क्योंकि पांच बार में बटेगा तो एक बटे में पांच। सर ये हर साल पांच साल तक अपकमिंग फाइव ईयर तक हमें डिडक्शन मिलेगा। तो इसमें बताइए क्या अमाउंट बन रहा है टोटल, जल्दी जल्दी फटाफट कैलकुलेट करके बताइए।
Nine six
क्या?
nine six
नाइन्टी सिक्स हंड्रेड ज्यादा होना चाहिए, देख लो एक बार, इतना ही बन रहा है।
नौ लाख का आपका, अगर मैं दस में नब्बे हज़ार नब्बे हज़ार को पाँच से डिवाइड कर दे तो बारह, नहीं ज़्यादा बनना चाहिए, देखो सही से। पक्का? चलिए, अब ये वाला साल जो है, ये वाला साल ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो साल है, इस वाले साल का ब्याज पेमेंट नहीं हुआ, ये तो करंट ईयर के अंदर काउंट हो जाएगा। तो करंट ईयर पूरे बारह महीने के लग जाएँगे, जो कि नौ लाख होगा इंटू में एट बाय हंड्रेड तो ये आ जाएगा हमारा कितना? बहत्तर हज़ार रुपए। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एनएवी की तो सर एनएवी क्या रहने वाला है? ज़ीरो। अगर माइनस बात करूँ ट्वेंटी फोर ए की तो सर ट्वेंटी फोर ए क्या होगा? ज़ीरो। लेकिन बात करूँ ट्वेंटी फोर बी का तो सर ट्वेंटी फोर बी का करंट ईयर का इंटरेस्ट बनता है हमारा कितना? बहत्तर हज़ार। और साथ के साथ हमें मिलेगा पी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का भी, जो कि है तो सर टोटल इंटरेस्ट का माइनस करना कितना मिलेगा? कितने? और ये हमारा आ जाएगा माइनस में लॉस आ गया eighty one six hundred loss from house property. फटाफट से चेक करिए, फटाफट चेक करिए, समझ में आया? दिया ने बता भी दिया एटी वन सिक्स हंड्रेड। पूछ रहे हैं भाई, जो बच्चे पूछ रहे हैं वन बाय फाइव क्यों आया, पहले तो पुरानी क्लास भी पेंडिंग होगी, अभी बताया था प्री कंस्ट्रक्शन को एक बटा पांच से बांटेंगे।